नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation और मैं हूं शुभे आपके साथ। bihar विधानसभा चुनाव में आते आते पिछड़ गए राजद का मलाल शायद जा ही नहीं रहा, क्योंकि लगातार वो Congress के नेतृत्व पर सवाल खड़े कर रहे हैं, उनसे कई सारी बातें कह रहे हैं और शायद यही वजह है कि वो नेतृत्व पर भी सवाल करते नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में अगर हम बात करें राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी की, तो उनके भी बयान को इसी परिप्रेक्ष्य में देखा जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से दिल्ली में Congress की अहम बैठक होने वाली थी, उससे पहले ही शिवानंद तिवारी ने Congress के Rahul Gandhi पर सवाल खड़ा कर दिया, उनके नेतृत्व पर सवाल खड़ा कर दिया। ऐसे में लगातार राजद की ओर से Congress पर सवाल किए जा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें इस बात का मलाल ज़रूर है और उन्हें ऐसा लगता भी है कि हो सकता है कि Congress की ही वजह से हम bihar विधानसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करते करते रह गए। हालांकि इस बार राजद का प्रदर्शन अच्छा रहा है, सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभर कर सामने भी आई है। लेकिन एक तरफ जहां Congress को bihar विधानसभा सीटों में सत्तर सीटें दी गई थी और उसमें सिर्फ और सिर्फ उन्नीस सीटों पर उन्होंने जीत हासिल की, तो एक बड़ा जो गैप है वो देखने को साफ तौर पर मिला है। बता दें कि bihar की सत्ता में आते आते पिछड़ गए राजद का मलाल शायद नहीं जा रहा, इसलिए वक्त बेवक्त राजद की ओर से Congress नेतृत्व पर हमले जारी है। राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी के ताजा बयान को इसी परिप्रेक्ष्य में देखा जा रहा है। दिल्ली में सोनिया गांधी के नेतृत्व में Congress की अहम बैठक से पहले शिवानंद ने Rahul Gandhi की नेतृत्व क्षमता को फिर कटघरे में खड़ा कर दिया है। विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद भी ऐसा ही किया था। तब राजद के शीर्ष नेतृत्व की ओर से शिवानंद का निजी विचार बताकर रफा दफा करने की कोशिश की गई थी। इस बार भी जब मामले ने तुल पकड़ना शुरू किया तो राजद के मुख्य प्रदेश प्रवक्ता भाई वीरेंद्र ने वैसा ही बयान जारी कर दिया, कह दिया कि ये पार्टी का नहीं उनका निजी विचार है। हालांकि राजद की राजनीति को समझने वाले इसे लालू प्रसाद से जोड़कर देखते हैं। शिवानंद तिवारी को राजद प्रमुख लालू प्रसाद का बेहद करीबी माना जाता है। लालू जो आड़ी तिरछी बातें खुद से नहीं कह पाते, उसे अपने करीबियों से कहवाते हैं। पहले यह भूमिका पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह के पास थी, अब शिवानंद के पास है और उनके ताजा बयान को इसी आईने में परखा जा रहा है। राजद उपाध्यक्ष ने Congress को बिना पतवार की नाव करार दिया है और लोकतंत्र की हिफाजत के लिए सोनिया को पुत्र मोह त्यागने की सलाह दी है। शिवानंद का गुब्बार नया नहीं है। उन्होंने राहुल की क्षमता पर तब भी सवाल उठाया था जब महीने भर पहले विधानसभा चुनाव में भाजपा जदयू की संयुक्त ताकत के सामने महागठबंधन को घुटने टेकने पड़े थे। हार का मलाल इसलिए भी ज्यादा था कि एग्जिट पोल में सभी एजेंसियों ने Tejashwi YADAV को bihar का अगला मुख्यमंत्री बताया था, मगर नतीजा आया तो मामूली अंतर से राजद सत्ता से वंचित रह गया था। शिवानंद ने तब इस हार का ठीकरा Rahul Gandhi पर फोड़ा था, उनकी क्षमता और मंशा पर सवाल उठाया गया था।
साफ कहा गया था कि Congress bihar में 70 सीटों की हकदार नहीं थी, फिर भी Rahul Gandhi ने जिद करके TejashwiYadav को मजबूर कर दिया। हैसियत से बहुत ज्यादा सीटें लेकर Congress ने प्रत्याशियों का चयन भी ठीक से नहीं किया और चुनाव लड़ने को लेकर गंभीरता भी नहीं दिखाई। Rahul Gandhi ने पूरे चुनाव में सिर्फ 4 सभाएं की, जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उम्र में बड़े होकर भी राहुल से ज्यादा सभाएं उन्होंने की। तो आपको बता दें कि साफ तौर पर राजद लगातार Congress पर हमलावर दिखाई दे रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस बात का मलाल उन्हें जरूर है कि बिल्कुल सत्ता की कुर्सी तक पहुंचते पहुंचते TejashwiYadav रह गए। इसके पीछे Congress को एक बड़ी वजह बताई जा रही है और कहा तो ये भी जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव के शिवानंद तिवारी बहुत बेहद करीबी हैं और ऐसे में जो कुछ लालू प्रसाद यादव खुद से नहीं कह पाते वो आड़ा तिरछा करके किसी भी तरह अपने करीबियों से उन बातों को कहलवाते हैं और शायद यही वजह है कि राजद लगातार Congress से खींचा हुआ दिखाई दे रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।